आइए आज हम देखते हैं एक एस्ट्रोनॉमिकल चीज़ के बारे में, जो एक खगोलीय घटना है, उसका नाम क्या है? SYZYGY. तो SYZYGY हमारी कंडीशन है क्या, किससे संबंध है? पहली बात तो ये कि इसका संबंध है हमारा एक्लिप्स से। जब हमारा ग्रहण लगते हैं तब हमारी SYZYGY फॉर्मेशन होती है। और SYZYGY का मतलब क्या है? सीधा सीधा कि जब सन, मून और अर्थ हमारे तीनों एक ही लाइन में दिखाई देते हैं, एक ही लाइन में होते हैं नहीं, एक ही लाइन में दिखाई देते हैं। ये इनके व्यूइंग एंगल पर डिपेंड करता है किस तरह से। आइए हम इस चीज़ को देखते हैं। यानी कि जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक ही लाइन मर, लाइन में हमको दिखाई देते हैं, इस कंडीशन को हम कहते हैं SYZYGY. अब दो पार्ट में हम पढ़ते हैं SYZYGY को। SYZYGY की जब ये पोजीशन होती है, जब सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के एक ही साइड पर होते हैं, तो इनका क्या हो जाता है? मिलन, और उसको हम क्या कहते हैं? कंजंक्शन। ठीक है, SYZYGY का होता है क्या? कंजंक्शन। और जब चंद्रमा जो है उस साइड चला जाता है, यानी जब सन और अर्थ बीच में आ जाए और मून क्या चला जाए उस साइड, तो ये इससे अपोजिट साइड में जब हो गए तो इसको हम क्या कहते हैं? अपोजिशन। अब अपोजिशन होगा तो हमारी क्या कंडीशन होगी और कंजंक्शन होगा तो हमारी क्या कंडीशन होगी। तो SYZYGY का जब कंजंक्शन होता है तो सूर्य से पड़ने वाली पृथ्वी पर सारी रोशनी को चंद्रमा रोक लेता है और इसमें लगता है क्या? सोलर एक्लिप्स। ठीक है, तो सोलर एक्लिप्स हमारा किस में लगता है? SYZYGY कंजंक्शन में। और SYZYGY अपोजिशन में सन जो है उसकी पूरी लाइट को ब्लॉक कर लेता है हमारा अर्थ, जो मून पे पड़ रही है। चंद्रमा की कोई अपनी लाइट नहीं है, इसलिए ये जो है सूर्य की पड़ने वाली रोशनी को ही रिफ्लेक्ट करता है यहाँ पर अर्थ पे। और यहाँ अर्थ के ऊपर जब सन जो है, अर्थ जो है सन की पूरी लाइट को ब्लॉक कर लेगी, तो इतनी जगह पर मून का क्या हो जाएगा, यहाँ पर लाइट नहीं दिखाई देगी रात के टाइम पे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? चंद्र ग्रहण। यहाँ पर क्या लग जाएगा? लूनार एक्लिप्स। ठीक है, तो यहाँ क्या लग जाएगा हमारा? लूनार एक्लिप्स यानी चंद्र ग्रहण। तो चंद्र ग्रहण हमारा कब लगता, लगता है? ऑपोजिशन में। सूर्य ग्रहण कब लगता है? कंजंक्शन में। अब दूसरी चीज यहाँ पर कि ये कंडीशन हमारी हर बार क्यों नहीं होती, क्योंकि सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी रेयरली, कभी-कभी ऐसा होता है कि ये एग्जैक्टली तीनों ही एक 180 डिग्री की लाइन में बिल्कुल एग्जैक्ट बराबर आ जाएं। मतलब कि हमारा सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा ये तीनों हर बार अगर एक ही बार, मतलब अगर हर बार हमारे 180 डिग्री की लाइन में आते तो हर अमावस्या को, अमावस्या मतलब यहाँ पर जब मून आ जाता है इधर, तो हर अमावस्या को क्या होता? लूनर एक्लिप्स होता। और हर न्यू मून को यानी कि हमारे पूर्णिमा को, हर पूर्णिमा को क्या होता, सूर्य ग्रहण लगता, पर ऐसा कभी होता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये कंडीशन में हमारा कुछ फ़र्क है। अब वो फ़र्क अगर हम देखें कि किस तरह से है, तो ये हमारी पृथ्वी जो है ये कितने डिग्री झुकी हुई है अपने अक्ष पर, साढ़े तेईस डिग्री। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है और चंद्रमा जो है वो पृथ्वी के अक्ष से भी पाँच डिग्री झुका हुआ है, इसके चारों तरफ परिक्रमा करता हुआ। यानी अगर हम चंद्रमा को लेते हैं कि वो इस तरह से पृथ्वी के चारों तरफ घूम रहा है, तो ये हमारा जो इक्वेटर है, इस इक्वेटर का जो चंद्रमा का ऑर्बिटल प्लेन है वो अपने ऑर्बिटल प्लेन से भी पाँच डिग्री झुका हुआ है। किसकी तरफ? नीचे नहीं, साढ़े तेईस डिग्री की तरफ। तो साढ़े तेईस डिग्री का मतलब क्या हुआ कि ये इक्वेटर से सीधा और इससे पाँच डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री और फिर पाँच डिग्री और, तो यानी कि साढ़े अट्ठाईस डिग्री ये झुका हुआ है। इसका मतलब मून जो है अर्थ के इक्वेटर से रिवॉल्व नहीं कर रहा, ये कहाँ से रिवॉल्व कर रहा है? इस इक्वेटर के 28 डिग्री नॉर्थ से, इस तरह से, फिर साउथ में और यहाँ से फिर नॉर्थ में। अगर इसको हम ड्रॉ करके देखें तो ये हमारा किस तरह बनेगा कि चंद्रमा का जो अक्ष है ये पृथ्वी से और भी टेढ़ा है। हमारी पृथ्वी कुछ इस तरह से झुकी हुई है साढ़े तेईस डिग्री पर, तो ये क्या है, साढ़े तेईस डिग्री पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव। ये हो गया हमारा इक्वेटर। अब इक्वेटर से चंद्रमा जो है इस तरह से, ये हो गया हमारा इक्वेटर का सरकमफेरेंस। और इस सरकमफेरेंस से चंद्रमा अगर हम यहाँ सीधे देखें तो ये हो गई इक्वेटर का हमारा एक्सिस। अब इस एक्सिस से साढ़े तेईस डिग्री इधर प्लस पाँच डिग्री और, तो क्या हुआ, ये हमारा एक्सियल टिल्ट हो गया चंद्रमा का इक्वेटर से। इसका मतलब मून जो है वो इस तरह से कुछ रोटेट रिवॉल्व कर रहा है इस पृथ्वी के चारों तरफ, ठीक है। तो पृथ्वी के चारों तरफ चंद्रमा जो है वो कुछ इस तरह से रिवॉल्व कर रहा है। अगर हम यहाँ पर देखें तो ये हमारा इक्वेटोरियल प्लेन हो गया मून का, और इससे साढ़े तेईस इधर, तो कुछ ऐसे चंद्रमा जो है वो पृथ्वी के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा है। इसकी जो परिक्रमा है उत्तरी गोलार्ध में अक यहाँ इक्वेटर से साढ़े अट्ठाईस डिग्री यानी कर्क रेखा से ऊपर, कर्क रेखा से ऊपर और फिर यहाँ मकर रेखा से नीचे, कुछ इस तरह से चाँद जो है पृथ्वी के चारों तरफ घूम रहा है। अब पृथ्वी भी जो है वो सूरज के चारों तरफ इस तरह से घूम रही है। तो होता क्या है, जब भी हमारा इन तीनों का, यानी इधर अगर हम ड्रॉ करते हैं सन को, ठीक है, यहाँ अगर हम ड्रॉ करते हैं सन को, तो सन मून और अर्थ जब अपने ऑर्बिट पर घूमती हुई और चंद्रमा भी इसके ऑर्बिट पर घूमता हुआ, जब ये तीनों एक ही लाइन में आ जाते हैं, ठीक है, इस तरह से, तो ये कंडीशन होती है हमारी SYZYGY, ठीक है। तो SYZYGY को हमारा एक्लिप्स लगता है। ये कंडीशन हमारी अगर जब भी होती है तो एस्ट्रोनॉमर्स इस चीज़ पर ध्यान देते हैं। ये हमारे एग्जाम में एक क्वेश्चन नोटेबल आता है। Thank you.